आज संत वाणी में संत शाह हुसैन का एक पद लेने जा रहे हैं। शाह हुसैन का जन्म 1538 ईस्वी में हुआ और 1599 ईस्वी तक शाह हुसैन पंजाब की धरती पर अपना गीत गाते रहे। कहते हैं शाह हुसैन, सबवल छाड़ के तू इक्को वल होए। जब परमात्मा के मार्ग पर हम चलते हैं तो कई रास्ते आते हैं, कई तो रास्ते सीधे हैं और कई रास्ते बड़े टेढ़े मेढ़े हैं। कहते हैं कि सब टेढ़े मेढ़े रास्ते छोड़ करके संतों द्वारा जो अनुभूत मार्ग है, संतों द्वारा जो अनुभव ज्ञान पर आधारित सहज योग का मार्ग है, तुम उस पर चलो, क्योंकि हमें पता नहीं है किस मार्ग से चलना है। नाना मार्गों की चर्चा है, नाना मतों की चर्चा है, नाना संप्रदायों की चर्चा है और अधिकतर हम भटक जाते हैं या कहीं अटक जाते हैं। इसलिए जो वाचक ज्ञान के जो कई रास्ते हैं उन पर जो चलता है, मत है, मतांतर है, दर्शन शास्त्र है, उस पर चलने में आदमी भटक जाता है। लेकिन जो अनुभव ज्ञान है संतों का, जो सहज योग का मार्ग है, जो संतों ने बनाया है, उस मार्ग पर जो चलेगा वो निश्चित ही मंजिल को पालेगा। जिसके लिए पलटू साहब कहते हैं, ज्ञान ना ध्यान ना जोग ना जुगत है और मुक्ति चेरी भई द्वार ठाड़ी रे। कहते हैं जिस मार्ग से मैं चला, जिस सहज योग के मार्ग से मैं चला, वही मार्ग है, क्योंकि तुम कर्मयोग, तंत्र योग और हठ योग, भक्ति योग, ज्ञान योग, ध्यान योग, सांख्य योग, ये मार्ग बड़े टेढ़े मेढ़े हैं। कहते हैं कि ज्ञान का जो मार्ग है, जो ध्यान का मार्ग है, जो योग का मार्ग है और नाना प्रकार जो तंत्र का मार्ग है, ये मैंने नहीं किया। इस इन रास्तों पर चल कर आजमाया ज़रूर, मगर इन मार्गों से चल कर के मैं परमात्मा के द्वार तक नहीं पहुंचा। लेकिन आज मैं जिस मार्ग से चला, सहज योग के मार्ग से चला, तो क्या मेरी स्थिति बनी है कि मुक्ति चेरी भई द्वार ठाड़ी रे। अब मोक्ष की भी फिक्र नहीं करता, मुक्ति तो मेरी दरवाजे पर नौकरानी बनकर के खड़ी है। तीर्थ ना व्रत ना दान ना पुण्य है, न तो तीर्थ किया, न मैंने व्रत किया, न दान पुण्य किया, अब परी जमराज पर चोट गाढ़ी रे। लेकिन आज मेरी स्थिति स्वतः ही मोक्ष की बन गई है और यम अब मेरे दरवाजे पर नहीं आ सकता, ये मुझे अच्छी तरह पता है। पूजा आचारना नेमना धर्म है, न तो मैंने पूजा पाठ किया, न तो मैंने सदाचार की फिक्र की, न नियम का पालन किया, न कोई पुण्य का पालन किया, धर्म का पालन किया। लेन को आए बैकुंठ बाड़ी रे। लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि मुझे लेने आए हैं बैकुंठ लोक से संत आए हैं लेने मुझे। आ दास पलटू कहे राह सब छोड़ के सहज की राह एक संत काढ़ी रे। इसलिए कहते हैं कि ऐ साधको, बाकी ये जो मंत मत मतांतर छोड़ो, टेढ़े मेढ़े मार्ग सब छोड़ो, और जो संतों ने सहज योग का मार्ग निर्मित किया है, जो कर्म योग और फिर ज्ञान योग और भक्ति योग, या यूँ कहो ज्ञान योग, भक्ति योग और कर्म योग, ये तीनों का जो संयुक्त मार्ग है, सिनर्जिक मार्ग है, वो सहज योग है। उसी मार्ग को अपनाओ। और अगर सौ लोग ज्ञान को उपलब्ध हुए हैं, मोक्ष को उपलब्ध हुए हैं, परम पद को उपलब्ध हुए हैं, तो निन्यानवे प्रतिशत लोग सहज योग के मार्ग से ही चल करके वहाँ तक पहुँचे हैं। कहते शाह हुसैन, वलवल दे विच कई वल पैंदे। और फिर जो टेढ़े मेढ़े मार्ग हैं धर्म के, मजहब के, दर्शन के, तो कहते उस पर चलते हुए कई और भी पगडंडियाँ आती हैं, कई मत आ जाते हैं, कई संप्रदाय आ जाते हैं। कहीं नागा संप्रदाय है, तो कहीं जैन मत है, तो कोई बौद्ध मत है, तो कोई वहाबी मत है, तो सलाफी मत है। ये दुनिया भर के ये कई मत मतांतर की इनकी पगडंडियाँ आ जाती हैं और मनुष्य भटक जाता है। कहते हैं शाह हुसैन, एक दिन देसी रोए वलवल दे विच कई वल पैंदे, और एक दिन देसी रोए। और फिर क्या होता है, नाना मत मतांतरों में फंस करके पहले तुम्हें पता नहीं चलता, लेकिन इस कारण एक दिन तुमको रोना पड़ सकता है। जिसके लिए पलटू साहब कहते हैं, जप तप तीरथ बरत करे बहु तेरा कोई। बहुत से साधक हैं, कुंभ में मेला लगा, सब लोग आए, तुमने देखा, टीवी पर भी देखा, यूट्यूब पर भी देखा कि कितने लोग जप करते हैं, तप करते हैं, तीरथ करते हैं, व्रत करते हैं, बहुत सारे लोग करते हैं। बिना वसीला संत नाम से भेंट न होई। लेकिन जब तक कोई जो पूर्ण गुरु न मिल जाए तुमको, जब तक कोई सदगुरु न मिल जाए, जब तक तुमको सहायता करने को वो राजी न हो जाए, तो तब तक बात बनती नहीं है। आ कोटिन करे उपाय भटक सगरों से आवे। कितना भी तुम उपाय करो, अगर तुम वसीला संत न मिल जाए, जो संत ऐसा जो सहायता करने को तुमको तैयार हो, तो फिर क्या करो, तुम भटक जाते हो। और संत दुआरे जाए नाम को घर तब पावे। लेकिन अगर संत मिल जाए, जानकार मरहम संत मिल जाए, तो फिर क्या होता है कि वो नाम तत्व का ज्ञान देता है, ओंकार तत्व का ज्ञान देता है, और वहाँ से सहज योग की शुरुआत होती है और तब तुम मोक्ष की मंजिल, परम पद की मंजिल, परम विश्राम की मंजिल पा जाते हो। कहते हैं शाह हुसैन, औखी घाटी, ये जो रास्ता है, अध्यात्म का मार्ग है, इसमें तंग मार्ग मिलते हैं, संकीर्ण रास्ता है, और बिखरा पैरा और कठिन रास्ता, जि, जिसको देख करके और फिर क्या होता है कि छोड़ी तकब्बर, कहते हैं कि ओखी घाटी और बिखरा पैड़ा और हुणकी समझ खलोए, और ये तंग घाटी देख कर, कठिन रास्ता देख करके और मनुष्य की मति मारी जाती है, मति मारी जाती है। जिसके लिए दादू साहब कहते हैं, दादू मार्ग कठिन है आ जीवत चले न कोय। गजब की बात कह रहे हैं, ये मार्ग बड़ा कठिन है और संसार में जीते हुए तुम इस मार्ग पर नहीं चल सकते। कहते हैं दादू मार्ग कठिन है, जीवित चले न कोय, सोई चली है बापुरा अजय जीवित मृतक होए। जो जीते जी मर जाता है, संसार के प्रति जो मर जाता है, आत्मा के प्रति जी जाता है, संसार के प्रति जो सो जाता है, आत्मा के प्रति जो जाग जाता है, केवल वही इस मार्ग पर चलता है। और ये जीवित मरिए भौजल तरिए, गुरु रामदास कहते हैं, और सभी संत इस बात को कह रहे हैं। पतंजलि स्वयं इसको कहते हैं संयम से चलेगा। संयम मतलब सम्यक मृत्यु, जो धारणा, ध्यान और समाधि से संभव है। केवल इस जीवित मरने की प्रक्रिया से गुजर करके ही कोई उस मंजिल को पाता है जो जो साधना की मंजिल है। कहते हैं शाह हुसैन, छोड़ तकब्बर और पकड़ हलीमी, यह अहंकार छोड़ दो। जब तक अहंकार में तुम फंसे हो तब तक ओंकार के मार्ग पर तुम नहीं चल सकते। तो पहली शर्त है कि ये जो हमता है, हमता ममता को छोड़ देवे, यही तो मूल जंजाल है जी, पलटू साहब कहते हैं। तो ये हमता को, अहंकार को छोड़ो और पकड़ हलीमी, नम्रता का मार्ग अपनाओ, शील का मार्ग अपनाओ और पवी तड़ाई सोए। और कहते हैं फिर इस मार्ग पर चलना, सहज योग के मार्ग पर चलना बड़ा आसान हो सकता है, आसान हो जाता है। जिसके लिए दादू साहब कहते हैं, जात कत मद को मातोरे, ये अहंकार में फूले हुए कहाँ जा रहे हो। धन तन धन जोबन देख गरबानो, कोई अपने शरीर को देख करके बड़ा अहंकारी हो जाता है कि मैं तो बड़ा ताकतवर हूँ। कोई अपना धन देख करके बहुत ही अहंकारी हो जाता है कि मेरे पास तो मैं बहुत धन है, धन से मैं सब कुछ खरीद सकता हूँ। और माया रातोरे, और फिर माया में मेरापन में फंस जाता है। हमता ममता को छोड़ देवे, ये ममता जो है, ये जो माया जो है, ये जो मेरापन है, जहाँ जहाँ मन संबंध बता बनाता है वही तो माया है, और उसी में आदमी फंस करके रह जाता है। कहते हैं शाह हुसैन, कड़कन कप्पड़ सहु दरियावा थीव मुहाड़ा बेड़ी दोए। कहते हैं भवसागर का शोर सुनाई दे रहा है, लेकिन जो सयाना मल्लाह है, सदगुरु की ओर इशारा कर रहे हैं कि जो सयाना मल्लाह है, जो सदगुरु है, वो नाव को किनारे लगा देता है। इसलिए सदगुरु का आश्रय लो, सदगुरु का बाह पकड़ो। कहते हैं हुसैन, शाह हुसैन कहे हुसैन फ़कीर निमाणा, कहते हैं मैं हुसैन साहब मैं तो फ़कीर हूँ, मुझको तो किसी चीज़ की परवाह नहीं है, मेरे पास कहने को कुछ अहंकार भी नहीं है। कहते जो होनी सो होए, बस एक ही गुण है कि मैं बस प्रभडोरी हाथ तुम्हारे, मैंने अपने गुरु पर सब कुछ छोड़ दिया, मैंने गुरु पर और गोविंद को अब समर्पण कर दिया और निश्चय ही आ, मैं निश्चिंत हो गया, अब मेरा गुरु मुझे पार लगा देगा। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं भव सागर जल विष भरा। ये जो भव सागर है, भव सागर क्या है? ये जो बहिर्जगत है इसी का प्रतिबिंब भीतर है, अंतर जगत है। इसलिए मृत्यु की बेला में आदमी बस एक विचारों में फंस जाता है, कामनाओं में फंस जाता है और डूब जाता है, एक एक अतृप्ति लेकर के विदा होता है और फिर वो भवसागर में डूब जाता है। भवसागर जल विष भरा। और अगर इससे बचना है तो बहिर्जगत में तुमको अपनी कामनाओं से मुक्त होना होगा, तभी जा कर के तुम तृप्त होकर के इस संसार से विदा होगे तो भवसागर को पार कर जाओगे। भवसागर जल विश्वरा, आ मन नहीं बांधे धीर। इसलिए मन बड़ा अधीर हो रहा है कि कैसे भवसागर को हम पार करेंगे। कहते हैं कि कबीर साहब शब्द सने ही पूई मिला और उतरा पार कबीर। शब्द का जानकार, परमात्मा का जानकार, ओंकार का जानकार मेरा सदगुरु मिला और मैं इस भवसागर को पार कर गया। संत वाणी को यहीं विराम देते हैं। नॉलेज।